तो आज हम बनाएंगे चिकन के बहुत ही चटपटे तीखे मज़ेदार समोसे, जिसे बनाकर आप इसका टेस्ट कभी भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें पानी को उबलने के लिए रखना है। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक, साथ ही इसमें डालेंगे हम 50 से 60 ग्राम बोनलेस चिकन, जिसे हमने छोटे पीसेस किए हैं। अब हमें इसके अंदर डालना है लहसुन अदरक का पेस्ट और pinch of orange food colour. Colour को आप स्किप भी कर सकते हैं और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक चिकन अच्छे से गल नहीं जाता है। तो यह पक चुका है, इसे हम एक साइड रखेंगे। अब कढ़ाई में लेंगे हम एक चम्मच तेल, इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ अदरक, ये दोनों आधा आधा टीस्पून है। इसे हमें लाइट गोल्डन कलर आने तक भूनना है, मीन्स इसे हल्का सुनहरा रंग आने तक भूनेंगे। और जैसे ये भून जाएगा इसमें डालेंगे हम तीन से चार हरी मिर्च, आप आपके टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। जैसे ये भून जाएगा तब हमें इसमें डालना है सारी मिक्स सब्जियां। तो मैंने यहाँ पर लिया है बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, प्याज, गाजर, इन सभी चीज़ों को हमने बारीक काटा है और ये सारी चीज़ें आधा आधा कप है। और इसे हमें अब पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाना है। दोस्तों इसे ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है क्योंकि इसका जो करारापन है, जो टेस्टी क्रंचीपन है, वो समोसे में बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून schezwan chutney, साथ ही one and the half table spoon डालेंगे tomato ketchup, half table spoon डालेंगे chilli sauce और वन टीस्पून डालेंगे हम soya sauce. तो दोस्तों ये समोसे चटपटे तीखे मज़ेदार बहुत अच्छे लगते हैं। और ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है, इसमें हम लास्ट में नमक डालेंगे। और जो हमने चिकन को उबाल कर रखा था उससे हमें श्रेडेड कर लिया है, मतलब उसके रेशे निकाल लिए हैं और इस तरीके से करके हमने इसमें ऐड किया है। अब इसे भी हम पाँच से छः मिनट के लिए इसी तरीके से कुक करेंगे ताकि जो सॉसेस हैं वो हल्के ड्राई हो जाए। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और डालेंगे हरी प्याज, बारीक कटी हुई हरी प्याज है। और अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए और पकाना है। तो ये हमारी जो स्टफिंग है वो तैयार हो चुकी है और इसके अब हम बनाएंगे समोसे, लेकिन स्टफिंग को आपको पूरा ठंडा कर लेना है। तो चलिए अब हम लेते हैं समोसे की पट्टियाँ। तो यहाँ पर देखिए इसे फोल्ड करने का तरीका बहुत आसान है। किनारों से आपको इसे फोल्ड करना है, कोन का शेप देकर इसके अंदर हमें स्टफिंग डालनी है। स्टफिंग डालने के बाद आपको बस इसका शेप आने तक, इसमें ट्रायंगल शेप आने तक पट्टियों को फोल्ड करते जाना है। बहुत आसान तरीका है समोसा बनाने का, ये बहुत इजी तरीका है। तो पट्टियाँ आप बाज़ार से ख़रीद लीजिए या फिर इसे आप घर पर भी आसानी से बना सकते हैं। और जो लास्ट का किनारा है उस पर हमें मैदे का घोल लगाना है और इसे चिपकाना है, जिससे कि पट्टियाँ अच्छे से चिपक जाती हैं। तो ये देखिए मैं आपको दूसरा समोसा भी बनाकर दिखा रही हूँ। कोने से बस हल्का फोल्ड करते हुए इसे ट्रायंगल शेप देना है और स्टफिंग डालकर आपको इसे बस ट्रायंगल शेप आने तक फोल्ड करते जाना है। बहुत आसान है इस तरीके से समोसा बनाना। और ये जो Chinese Chicken samosa है ना, आप प्लीज़ एक बार बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएंगे, बहुत टेस्टी भी लगते हैं।
इसी तरीके से हमने सारे समोसे रेडी कर लिए हैं। और दोस्तों, इस समोसों को आप पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं फ्रीज़र में और जब चाहे तब इसका मज़ा ले सकते हैं। अब ऑयल में डालकर इसे सुनहरा रंग आने तक हमें फ्राई करना है। तो दोस्तों, अगर समोसे को आपको ज़्यादा करारा बनाना हो ना तो इसे मीडियम फ्लेम पर आप फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है। और चलिए अब हम आपको दिखाते हैं समोसा। देख सकते हैं आप कितना क्रिस्पी बना है। बीच से हम इसे कट कर रहे हैं तो सारे लेयर्स आप देख सकते हैं कितने करारे हैं। और बीच में जो स्टफिंग है ना, वो इसमें जान ले आएगी। तो कैसे लगी आज की ये समोसे की रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना दोस्तों ना भूलिएगा।